नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक वाईफाई sterioamplifier है, जो कि चवालीस चालीस डबल आईसी वाला है और ये जो एम्पलीफायर आप देख रहे हैं बारह वोल्ट बैटरी से केवल बजने वाला है। इसे आप मेन सप्लाई से लाइन से नहीं बजा सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि इस एम्पलीफायर को लाइन से बजाने के लिए कनेक्शन करें तो इसमें क्या-क्या चीज़ का आवश्यकता है और इसमें कनेक्शन कैसे करना है, तो आज के वीडियो में केवल यही बताने वाले हैं। तो यहाँ पर बारह वोल्ट का बैटरी है और यहाँ रेड कलर का वायर है, प्लस वाला है और ब्लैक कलर वायर माइनस वाला है। और बाकी के जो येलो कलर का वायर आप देख रहे हैं ये साउंड वाला है और ये जो ग्रीन कलर का वायर है ये साउंड वाला है, लेफ्ट राइट के लिए है। इधर जो निकला हुआ वायर है एरियल के लिए है। तो सबसे पहले इस एम्पलीफायर को हमको चेक करने के लिए रेड वाला प्लस पर और ब्लैक वाला माइनस पर ज्वाइन करके इसको चेक कर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले इस एम्पलीफायर को हम चेक कर लेते हैं। अभी एम्पलीफायर जो है कंप्लीट है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से देख रहे हैं हम ऑन कर दिए, इसमें डिस्प्ले वगैरह साउंड वगैरह जो भी है बिल्कुल सही है। तो इसमें कुछ ख़राब था बैलून वगैरह, तो उसको मैंने चेंज कर दिया है। तो लाइन से बजाने के लिए हमको एक ट्रांसफार्मर का ज़रूरत है। तो यहाँ पर मैंने जीरो बारह वोल्ट का ट्रांसफार्मर ले लिया है, जो कि दो एम्पियर का एक ट्रांसफार्मर है। तो ट्रांसफार्मर से कनेक्शन करने के लिए बाहर जो सप्लाई निकला हुआ है रेड कलर और ब्लैक कलर का, और ये जो पीला वाला है साउंड के लिए है और ग्रीन वाला जो वायर है साउंड के लिए, तो इसको हम बाहर ही रहने देंगे। बाकी के रेड कलर और जो ब्लैक कलर का वायर है हम अंदर में खींच लेंगे। यदि आप बारह वोल्ट से भी बजाना चाहते हैं तो आप इस वायर को इसी तरह से छोड़ दें। तो ये हम नहीं चाहते हैं कि इसको बारह वोल्ट ले बजाएं, केवल हम सप्लाई से मेन लाइन से बजाना चाहते हैं। तो इस वायर को हम अंदर में खींच लेंगे, इस वायर को बाहर निकाल देना है। दूसरा चीज़ इसमें ध्यान देना है कि बोर्ड में आप देख रहे हैं केवल एक डायोड लगा हुआ है, तो यहाँ पर तीन डायोड और हमको लगाना होगा। जो डायोड बोर्ड में लगा हुआ है चौवन जीरो आठ है, तो सेम उसी नंबर का हम डायोड तीन और ले लेंगे। और इसमें एक चीज़ ध्यान देना है कि जो सिल्वर कलर का वाइट कलर का एक साइड में जो निशान देख रहे हैं प्लस वाला होता है, जिधर नहीं है वो माइनस वाला होता है। इसमें जो डायोड लगा हुआ है तो सेम उसी तरह से हम देख लेंगे कि सिल्वर जो लगा हुआ है प्लस वाला है और कंडेंसर का पॉइंट देख लेना है। तो कंडेंसर पर ये जो प्लस वाला चीज़ है कंडेंसर के प्लस पर जा रहा है, इधर वाला माइनस है, इस पर नहीं है, केवल प्लस पर है। तो यहाँ पर देख रहे हैं प्लस वाला पॉइंट पर ये गया है। तो सेम उसी तरह से एक डायोड हम लेकर सेम उसी तरह से लगा देंगे यहाँ पर।
और यहाँ पर ग्रीन कलर और येलो कलर का जो वायर आप देख रहे हैं, यहाँ स्विच ले गया है ऑन ऑफ़ करने के लिए, तो इस वायर को हमको हटा देना होगा और ये रेड वाला भी हटा देना होगा। जो बाहर सप्लाई गया है इसको भी हटाना होगा और जो ब्लैक कलर वायर बाहर गया है उसको भी हटा देना है। तो चलिए इस वायर को भी हम हटा देते हैं। उसके बाद में इसमें डायोड एक लेकर लगा देंगे सेम उसी तरह से। चलिए यहाँ पर मैंने डायोड लगा दिया और उसके बाद में इधर जो खाली देख रहे हैं ये प्लस का मार्का दिया हुआ है, सिंबल दिया हुआ है, तो हम इधर माइनस कर देंगे। इस तरह से डायोड को लगाना होगा, तब जाके ये मैच करेगा। तो चलिए यहाँ पर मैंने चार डायोड इसमें लगा दिया है, इधर माइनस हो गया और देख रहे हैं माइनस का कॉपर ट्रांसफार्मर जो कंडेंसर है कंडेंसर के माइनस पर जा रहा है इधर, और दूसरे साइड में जो प्लस है जा रहा है, और बीच में जो आपको बचेगा दोनों आपस में कनेक्ट किया हुआ है, तो इस पर ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी वायर इस पर सोल्डिंग करना है। तो चलिए सबसे पहले मैंने इस पर अच्छी तरह से सोल्डिंग कर दिया है, वायर को हटा दिया। अब इस पर सेकेंडरी वायर ट्रांसफार्मर का जो वायर है इस पर सोल्डिंग करना है। यहाँ पर ग्रीन कलर का भूरे कलर का जो वायर है तो इस वायर को मैंने हटा दिया है, जो कि मेन सप्लाई के लिए था पहले, और ये रेड वाला और ये जो ब्लैक वाला वायर है इसको भी हटा देंगे हम। तो चलिए इस वायर को हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस वायर को हटा दिया है, देख रहे हैं। बाकी के जो ब्लैक कलर वायर और रेड कलर का दो वायर है तो इस स्विच के लिए है जो आगे कार पर जाता है। उसके बाद मदरबोर्ड को इस तरह से घुमा देंगे हम। ध्यान देना है कि कहीं से वायर न टूट पावे, और इस तरह से इस बोर्ड को घुमा देना है। यहाँ इधर जगह बच जाएगा ट्रांसफार्मर लगाने के लिए। तो यहाँ जो पहले बोर्ड कसा हुआ था, अब यहाँ पर हम इस ट्रांसफार्मर को कस देंगे। इस तरह से रखकर ट्रांसफार्मर को इसमें कस देंगे। स्क्रू ड्राइवर के मदद से अच्छी तरह से कस देना है। अब इसको कनेक्शन करने के बारे में समझना है तो प्राइमरी सेकेंडरी वायर जो है ब्लू कलर का, डायोड प्लस और माइनस जो ज्वाइंट हुआ था, तो एक इधर कर देंगे और एक इधर कर देंगे, दो वायर को सोल्डिंग कर देना है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि बाहर जो दो वायर निकला हुआ था साउंड के लिए, तो इसमें एक मेन लीड लगा देंगे हम और ट्रांसफार्मर को अच्छी तरह से यहाँ पर कस देंगे दोनों होल में लगाकर। तो चलिए यहाँ पर मैंने लीड निकाल दिया, येलो कलर का इधर निकाल दिया है और ग्रीन कलर का वायर इधर निकाल दिया, ताकि इसमें पूरा वायर नहीं घुस रहा था। और मेन लीड का कनेक्शन करने के लिए एक मेन लीड का वायर ले लेंगे और एक ट्रांसफार्मर का जो रेड कलर का वायर है प्राइमरी वाला ले लेंगे, वापस में कनेक्ट कर देना है। बाकी दो वायर जो बचेगा यहाँ स्विच ले कर देंगे।
तो पहले वाला जो स्विच था कम एम्पियर का था तो यहाँ मैंने एम्पियर बढ़ाकर दूसरा स्विच ले लिए हैं और बाकी दो मेन लीड और ट्रांसफार्मर का इस पर सोल्डिंग करके टेपिंग कर दिया है। तो चलिए इस स्विच को हम इसमें लगाकर अच्छी तरह से बैठा लेते हैं और इसका कनेक्शन पूरी कंप्लीट हो गया है। अब इसमें सप्लाई देकर केवल चेक करना है। तो दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि मेरे इस चैनल पर पहली बार है, यदि वीडियो अच्छी लगी तो कृपया करके मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए यहाँ पर प्राइमरी वाला वायर को मैंने अच्छी तरह से कंप्लीट कर दिया और बाकी येलो कलर के वायर में साउंड वाला वायर जोड़ दिए हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ सीरीज में लगाकर चेक कर लेते हैं। तो देख रहे हैं दोस्तों यहाँ से स्विच ऑन है, सप्लाई इसमें आ चुका है। तो चलिए फिर से स्विच ऑन करके देखते हैं। देख रहे हैं अभी एफएम वगैरह बज रहा था। और चलिए इसमें जो मेन लीड है डायरेक्ट पैरेलल में लगा देते हैं और इसमें आप पेन ड्राइव वगैरह लगाकर चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं साउंड बिल्कुल सही है। वॉल्यूम वगैरह जो बेस ट्रेबल था वो भी ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए हम क्या करेंगे कि जो साउंड वाला येलो कलर में ज्वाइन किए थे तो अब हमको ग्रीन वाला में भी लगाकर चेक कर लेते हैं उसी तरह से। तो चलिए यहाँ से दोनों साउंड वाला वायर छुड़ा लेते हैं और दूसरे साउंड में लगाकर चेक कर लेते हैं। तो दूसरे साउंड का वॉल्यूम कम है, इसलिए चलिए यहाँ से मैंने वॉल्यूम को बढ़ाकर टेस्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं बिल्कुल सही बज रहा है। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसी लगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतलाएँ। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।